Sporting का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sporting का इस्तेमाल नाउन और एडजेक्टिव दोनों तरीके से किया जा सकता है। नाउन के रूप में Sporting का अर्थ होता है खेल, शिकार या बहलाव। एडजेक्टिव के रूप में Sporting का अर्थ होता है खेल संबंधी, न्याय संगत या खेलकूद संबंधी। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह खेल आयोजनों के निर्माता हैं तो आप कहेंगे she is a producer of sporting events. She is a producer of sporting events. या अगर आप ये कहना चाहें कि समूह के पास एक व्यस्त खेल कैलेंडर है तो आप कहेंगे the group has a busy sporting calendar. The group has a busy sporting calendar. या अगर आप ये कहना चाहें कि इस कॉलेज में खेलकूद की बेहतरीन सुविधाएं हैं तो आप कहेंगे the college has excellent sporting facilities. The college has excellent sporting facilities.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।